नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं kanoonigyan चैनल। आपका एक बार फिर kanoonigyan चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है। दर्शकों, कई बार क्या होता है कि किसी व्यक्ति का किसी अधिकारी के द्वारा जानबूझकर उस व्यक्ति का नुकसान करने के उद्देश्य से उस अधिकारी के द्वारा कोई ऐसी कार्रवाई कर दी जाती है, अर्थात इस प्रकार से कोई गैर कानूनी कार्रवाई कर दी जाती है जिससे कि उस व्यक्ति का अर्थात किसी भी व्यक्ति का कोई नुकसान हो जाए। तो ऐसी स्थिति में व्यथित व्यक्ति उस अधिकारी के विरुद्ध किस प्रकार की कार्रवाई कर सकता है ताकि उस अधिकारी के द्वारा गैर कानूनी रूप से की गई कार्रवाई के लिए उसे दंडित किया जा सके। तो दर्शकों, इस संबंध में दंड संहिता की धारा 166 में प्रावधान दिए गए हैं कि यदि कोई अधिकारी यह जानते हुए कि उसके द्वारा जो है गैरकानूनी कार्रवाई की जा रही है और उससे किसी व्यक्ति का नुकसान हो सकता है तो ऐसी स्थिति में उस अधिकारी को दंडित किया जा सकता है। तो आइए समझ लेते हैं कि क्या कहती है दंड संहिता की धारा 166। उससे पहले मेरा आपसे निवेदन है कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको फटाफट लाइक कर दीजिए। आप यदि चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
देखिए, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा 166 कहती है कि लोक सेवक जो किसी व्यक्ति को क्षति कारित करने के आशय से विधि की अवज्ञा करता है, जो कोई लोक सेवक होते हुए विधि के किसी ऐसे निदेश की जो उस ढंग के बारे में हो जिस ढंग से लोक सेवक के नाते उसे आचरण करना है, जानते हुए अवज्ञा इस आशय से या यह संभाव्य जानते हुए करेगा कि ऐसी अवज्ञा से वह किसी व्यक्ति को क्षति कारित करेगा, वह सादा कारावास से जिसकी अवधि एक वर्ष तक की हो सकेगी या जुर्माने से या दोनों से दंडित किया जाएगा। अब हम यह जान लेते हैं कि किसी अधिकारी के विरुद्ध किस प्रकार से कोई कार्रवाई की जाएगी।
जब कोई बड़े पद पर कोई अधिकारी है तो ऐसी स्थिति में स्वाभाविक है कि उस अधिकारी के विरुद्ध कोई थाने में रिपोर्ट लिखने के लिए तैयार नहीं होता है। तो इसके लिए देखिए जो है सीआरपीसी अर्थात दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 197 में प्रावधान दिए गए हैं। यदि कोई अधिकारी जो है वह केंद्र शासन के द्वारा नियुक्त किया गया है तो ऐसी स्थिति में धारा 197 के तहत केंद्र शासन से उस अधिकारी के विरुद्ध कार्रवाई करने हेतु परमिशन लेनी पड़ेगी। दूसरा, यदि उस अधिकारी को किसी राज्य शासन के द्वारा नियुक्त किया गया है तो ऐसी स्थिति में राज्य शासन से उस अधिकारी के विरुद्ध कार्रवाई करने से पूर्व राज्य शासन से अनुमति लेनी होगी। देखिए, इसके लिए जो है पुलिस एफआईआर यदि नहीं लिखती है तो इसके लिए कोई व्यथित व्यक्ति जो है वह न्यायालय में परिवाद प्रस्तुत कर सकता है। तो मैं मानता हूं कि आज दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी रही होगी। आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिए। कैसी लगी आपको जानकारी यह भी आप कमेंट कर जरूर बताएं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।